स्वागत है आप सभी का TPCZ HINDI चैनल में। आज की कहानी शुरू होती है। रे आइबेली, एमआईटी का एक होनहार छात्र, गर्मी की छुट्टियों में बड़े सपने देख रहा था। उसे एक प्रतिष्ठित मेडिकल इंटर्नशिप मिली थी और वह इसे शुरू करने के लिए उत्साहित था। लेकिन जिंदगी ने कुछ और ही सोच रखा था। उसकी मां सुसान को पैर में चोट लग गई और उन्हें किसी की देखभाल की जरूरत थी। रे का पिता टॉम काम के सिलसिले में बाहर जाने वाला था, इसलिए रे को घर पर रहकर अपनी मां की देखभाल करनी पड़ी। रे का अपने पिता के साथ रिश्ता ठीक नहीं था और उसके माता-पिता के बीच भी सब कुछ सही नहीं चल रहा था। उसके पिता अक्सर घर से दूर रहते थे और उसकी मां अकेलापन महसूस करती थी और अपने जीवन में कुछ हासिल न कर पाने की निराशा झेल रही थी। रे मदद करना चाहता था, लेकिन चीजें जल्दी ही जटिल हो गईं। अपनी मां के साथ इतना समय बिताने से रे के मन में उलझने पैदा हो गईं और वह खुद को दोषी और निराश महसूस करने लगा। रे ने अपने दोस्तों से जुड़ने की कोशिश की, लेकिन वे उसे अब बचकाने लगने लगे और रे उनसे दूर दूर महसूस करने लगा। उसने एक स्थानीय लड़की टोनी के साथ रिश्ता शुरू करने की कोशिश की, लेकिन वहां भी कनेक्शन नहीं बन पाया। रे खुद को और भी अकेला और खोया हुआ महसूस करने लगा। जल्द ही रे की आंटी हेलेन ने उसकी मां की देखभाल करने का प्रस्ताव दिया, जिससे रे को जाने का मौका मिला। वह जाने के लिए उत्साहित था, लेकिन उसके और उसकी मां के बीच भावनाएं बढ़ गईं, जिससे वह अपना मौका खो बैठा। इसके ऊपर उसके पिता ने उसे यह बुरी खबर दी कि अब वह रे की कॉलेज की फीस नहीं चुका पाएंगे, जिससे रे के भविष्य की चिंता और बढ़ गई। जब रे ने टोनी के साथ अपने रिश्ते को फिर से शुरू करने की कोशिश की, तो उसकी मां ने उन्हें बीच में ही रोक दिया, जिससे बहस हो गई। हालात बिगड़ गए और रे की भावनाएं बेकाबू हो गईं। वह खुद को इस स्थिति से बाहर निकालने की कोशिश कर रहा था, लेकिन वह ऐसा कर नहीं पाया। आखिरकार रे ने अपने दोस्तों से फिर से जुड़ने की कोशिश की। एक दिन एक दोस्त की उकसाहट पर उसने हिम्मत जुटाकर एक चट्टान से नीचे पानी में छलांग लगा दी। अगले दिन सुबह रे को एक ट्रक ड्राइवर से लिफ्ट लेते हुए देखा गया, शायद एक नई शुरुआत और नए रास्ते की तलाश में। अगर आप एक टीनेज लड़के की जिंदगी और उसका और उसकी मां के साथ का ये अजीब रिश्ता देखना चाहते हैं, तो फिल्म का नाम है स्पैंकिंग द मंकी। और हम आपसे मिलते हैं अगली वीडियो में।